नमस्कार, मेरा नाम Dr.Prateek Tiwari है, कॉर्निया, कैटरेक्ट और लेजिक सर्जन। जब भी हम पेशेंट्स को ओपीडी में कॉस्ट बताते हैं किसी भी प्रोसीजर का, चाहे वो मोतियाबिंद की सर्जरी हो, लेजिक सर्जरी हो या फिर अन्य आंखों की सर्जरीज के बारे में, कई बार पेशेंट्स कंपैरिजन ड्रॉ करते हैं। तो उनका एक सवाल होता है कि डॉक्टर साहब ये हॉस्पिटल इतना महंगा क्यों है, वो हॉस्पिटल इतना सस्ता क्यों है, और वो इस तरीके से कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। तो आज मैं इसी विषय पर आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि क्यों कुछ अस्पताल महंगे होते हैं और कुछ अस्पताल सस्ते होते हैं। देखिए, किसी भी अस्पताल को चलाने में या किसी भी अस्पताल को स्थापित करने में बहुत सारी चीज़ों का योगदान होता है, जिसमें कि लैंड होती है, रेंटल कॉस्ट होती है, जिसमें मैन पावर कॉस्ट होती है, इक्विपमेंट कॉस्ट होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट होती है, मेंटेनेंस कॉस्ट होती है, और इस तरीके से बहुत सारी चीज़ों पर खर्चा किया जाता है जो कि कई बार मरीजों को नज़र नहीं आता है, जो कि पर्दे के पीछे रहता है। देखिए, अगर हम बात करें तो लैंड कॉस्ट एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। आपने देखा होगा कि कुछ सर्जरीज टीयर वन सिटीज़ जैसे कि दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई, इन सब में उनका कॉस्ट ज़्यादा है, और वही सर्जरीज वही इम्प्लांट के साथ अगर आप टीयर टू सिटीज़ में देखेंगे जैसे कि इंदौर, भोपाल, जयपुर और इन सारे शहरों में उन हो सकता है कि वही सर्जरी की कॉस्ट कम हो। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि टेक्नोलॉजी कौन सी इस्तेमाल की जा रही है। देखिए, आंखों की सर्जरीज में टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हो सकता है एक अस्पताल एक पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा हो जो कि लेटेस्ट हो, जिसका कि कॉस्ट ज़्यादा हो। हो सकता है कि दूसरा अस्पताल वो पुरानी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा हो। देखिए, मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि पुरानी टेक्नोलॉजी कुछ ख़राब है, पुरानी टेक्नोलॉजी भी अपने आप में अच्छा काम करती है, लेकिन अगर नई टेक्नोलॉजी मार्केट में आती है तो कुछ अस्पताल उसके अर्ली अडॉप्टर्स होते हैं जिनके कारण से उनका कॉस्ट बढ़ जाता है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ अगर हम बात करें तो मैन पावर कॉस्ट। अस्पतालों के लिए डॉक्टर कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होती है, जो पैरामेडिकल वर्कर्स होते हैं उनकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होती है। चौथी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मेंटेनेंस कॉस्ट कई बार बहुत ज़्यादा होता है। अस्पताल को चलाने के लिए, उसके डे टू डे फंक्शनिंग के लिए के लिए काफ़ी खर्चा किया जाता है, जिसमें कि हमें प्रोटोकॉल्स मॉनिटर करने होते हैं, हमें स्टेरिलिटी का ख्याल रखना होता है कि कहीं अस्पताल में इन्फेक्शन ना हो जाए, चाहे बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट होता है, अस्पताल का एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट होता है। इसलिए अस्पताल चलाने में बहुत सारी बातों का ख्याल रखना पड़ता है। इसीलिए एज अ पेशेंट आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि कुछ अस्पतालों में इतना खर्चा क्यों आता है।